Good morning to all of you. जैसे आप सभी दोस्तों और भाइयों को पता होगा कि अपना Leh ladakh का जर्नी चल रहा है और अभी ना हमें नीचे सोनामार्ग से छोड़ा गया है। ये आप ब्यूटीफुल व्यू सीन देख सकते हो जोजिला पास का। ये देखो भाई कितना ब्यूटीफुल व्यू है। और इसी के साथ साथ जो अपना sethi bai है, इसने बोला कि आज मैं एंबुलेंस का टेस्ट ड्राइव लूँगा। तो फ़िलहाल जो अपना भाई इसको चला रहा था, इसने sethi bai को दी है एंबुलेंस चलाने के लिए, क्योंकि sethi bai ने बोला कि मुझे बहुत शौक़ था एंबुलेंस चलाने का। ये आप खुद देख सकते हो, भाई हंस रहा है, भाई बहुत खुश हो रहा है एंबुलेंस चला के, क्योंकि किसी किसी गाड़ी को चलाना शौक़ होता है इंसान का। इसी तरह sethi bai का भी शौक़ था एंबुलेंस चलाने का। और ये रहा दूसरा गुलजार सर जो इसकी गाड़ी में है, जो इस एंबुलेंस को ड्राइव कर रहा है। और इसी के साथ साथ हमने यहाँ पे स्टॉप लिया था और अपना जो जर्नी है वो बिल्कुल कंटिन्यू जा रहा है आगे की तरफ। ये आप देख सकते हो कितना मज़ा आ रहा है हमें गाड़ी को ड्राइव करने में, बहुत ही अच्छा लगता है। तो फ़िलहाल अपना सफ़र जो है वो बिल्कुल कंटिन्यूअस है कहाँ, जोजिला पास पे। तो दिखाएंगे आज आपको कैसे हम जोजिला जो है उसको पार करते हैं, इतनी बड़ी ट्रक लेकर, इतना लोड लेकर। इस गाड़ी का अभी जो वज़न है इसका 18 टन है गाड़ी में माल और 10 टन है गाड़ी का खाली वज़न हो गया 18 और 10 हो गया 28 टन है गाड़ी का लोड, क्योंकि इस पे जो है ख़ास ख्याल रखना पड़ता है टेम्परेचर वगैरह का जोजिला पास पे। ये आप देख सकते हो, खुद देख सकते हो। 2 नंबर अभी गाड़ी चल रही है और पीछे पीछे आप देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल गाड़ी आ रहा है। हमने सोचा क्यों ना हम इसको भी अपने इस प्यारे से मिनी vlog में लेंगे। ये देखो भाई कितनी बढ़िया गाड़ी है, 12 टेरी गाड़ी। ये बेसिक गाड़ी है इसलिए इतना खींचती है, क्योंकि बेसिक गाड़ी जो है इसका जो टेम्परेचर है वो राइज नहीं होता है, इसका जो विस्कास है वो ऑटोमेटिक चलता है चढ़ाई में जब इसका टेम्परेचर ऊपर हो जाता है, इसीलिए ये गाड़ी जो है पूरी दबा के रखते हैं और हमें बड़ी केयरफुली जो है इन गाड़ियों को चलाना पड़ता है। और इसी के साथ साथ ये देख सकते हो भाई, welcome to the Baltal, the gateway for the Ambernath cave. ये है भाई बालतल। और ये देखो पहाड़ों के नज़ारे, आज जो है पहाड़ों के ऊपर पूरा बादल छाया हुआ है ये। और इस पहाड़ में जो पेड़ है इसको पुराने ज़माने में मतलब जो इस पेड़ का छिलका है उसको इस्तेमाल करते थे पेपर, जैसे आज कॉपी पे लिखते हैं उसी टाइम इन पेड़ों के छिलकों पे उस टाइम जो है ख़त लिखा जाता था। और अपना सफ़र जो है वो बिल्कुल कंटिन्यू हो जा रहा है। और आगे आगे देख सकते हो अपना शहनशाह भी चल रहा है आराम आराम से 2 नंबर गियर में, क्योंकि टेम्परेचर का जो मैं हर बार आपको बताता हूँ उसका ख्याल रखना पड़ता है, क्योंकि अगर 100 से ऊपर टेम्परेचर हो गया तो फिर गाड़ी को गैस कट वगैरह जो है वो जलने का ख़तरा रहता है। ऊपर से आपको पता ही होगा कितना मतलब रिस्क लेना पड़ता है इतने हिल रोडों पे इतनी बड़ी ट्रक लेकर बहुत मुश्किल होता है। और ये देखो छोटे छोटे जो झोंपड़े आपको नज़र आ रहे हैं नीचे से, ये है मतलब जो अमरनाथ पिलग्रिम्स के यात्रा आते हैं यहाँ पे, उनके लिए ये इंतज़ाम है। और ये देखो भाई शाम का नज़ारा, व्यू ऑफ the don, अभी शाम का नज़ारा है जोजिला पास पे। और वो जो आपको सामने वो मोड़ नज़र आ रहा है वो देखो जूम करके मैं दिखाऊंगा आपको, ये इसका टॉप है। और ये देखो शहनशाह अभी जो है आगे आगे चल रहा है। और इस मोड़ का जो नाम है कैप्टर कैप्टन मोड़ है इस मोड़ का नाम, क्योंकि ये बहुत हैवी मोड़ है। और पुराने ज़माने में जो हमारे बुज़ुर्ग ड्राइवर है वो कह रहे हैं कि इस रोड पे जो है बड़ी केयरफुली चलना पड़ता था, मतलब कम अज़ कम पाँच पाँच आठ आठ स्टॉप करना पड़ता था दस दस पंद्रह पंद्रह किलोमीटर के बाद, क्योंकि पुरानी गाड़ियाँ इतनी हैवी नहीं थी जितनी आज की हैं। ये देखो सेठी भाई चढ़ रहा है भाई, अभी हम भी अपने दो नंबर गियर में चल रहे हैं आराम आराम से। और बाहर से भाई नज़ारा व्यू चेक कर सकते हो। यही है जोजिला का टॉप जो मैं आपको दिखा रहा हूँ राइट साइड में। और अपना जो जर्नी है वो भी आराम आराम से ही चल रहा है अपने डेस्टिनेशन की तरफ। और फिलहाल जो है हम अभी हम टॉप पे पहुंच गए हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आपको पता ही होगा नाइट में जो क्वालिटी है वो बिल्कुल डाउन आ जाती है। फिर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। ये देखो ये है Baltal gateway for the Amarnath cave. और इसी के साथ साथ करते हैं आज के इस प्यारे से वीडियो व्लॉग को यहीं पे एंड। मिलेंगे नेक्स्ट में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। Bye bye.